अगर आपका संपत्ति विवाद है या परिवार में ही कोई विवाद है तो सबसे पहले ये जानकारी बेहद जरूरी है कि आपको कहाँ जाना चाहिए, किस तरह का सिस्टम है, कैसे होता है, कहाँ आपको केस फाइल करना चाहिए जिससे आपको कम समय में आपका सॉल्यूशन निकल जाए। देखें, बहुत लोग उसको समझते नहीं हैं, आरोप लगा दिए किसी दूसरे व्यक्ति के ऊपर, गलत जगह चले गए, उनको लग रहा है कि केस होगा, जजमेंट हो जाएगा तो मेरा फैसला हो जाएगा, हम जीत जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं होता है। तो समझना बेहद जरूरी है इस न्यायपालिका को कि आपको कहाँ जाना चाहिए, कैसे जाना चाहिए, क्या प्रक्रिया होता है। तो सबसे पहले देखें, इसमें पहला पॉइंट ये होता है कि अगर आपका जैसे संपत्ति का विवाद है, ठीक है, परिवार में अगर संपत्ति का विवाद है, है ना, तो उस केस में आप देखें यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट भी है, हाई कोर्ट है, के देखें नीचे जो है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट और सेशन कोर्ट है, उसके बाद सिविल साइड है और क्रिमिनल साइड है। अब सिविल साइड में तभी आप जाएंगे जब आपका किसी प्रकार का संपत्ति का विवाद होगा, लेकिन वहां पे भी आपको समझना पड़ेगा कि आपको कहाँ जाना चाहिए, है ना, क्या उसका नियम है, क्या प्रक्रिया है। अब उसमें भी यहाँ पे देखें सब ऑर्डिनेट जजेस हैं और मुंसिफ कोर्ट भी है, दो तरह का है, है ना, दो तरह यहाँ पे देख सकते हैं। तो अगर आपका मान लेते हैं छोटा मामला है, छोटा कहने का मतलब कम वैल्यूएशन वाली जमीन है, उसका वैल्यूएशन भी ज्यादा नहीं है, तो उस केस में यानी आपका मामला एक तरह से छोटा है, टाइटल का ही मामला हो या अन्य कोई मामला हो, तो आप यहाँ पे जाएंगे। और ये अभी अब ज्यादातर देखें क्या हो गया है कि अब जो है जो डिस्ट्रिक्ट में भी कोर्ट है, लेकिन अब ये सब का सुनवाई जो है वो अनुमंडल में ही होने लगा है, ठीक है, अनुमंडल में ही सबका सिविल जज बैठते हैं और वहां पे लोगों के सहूलियत के लिए पहले जिला में जाना होता था, लेकिन अब जो है अनुमंडल में आपको ये देखने को मिलेगा कि अनुमंडल में ही सारा सुनवाई होता है। कहीं कहीं जिला में भी हो रहा है तो आप जिला में भी जा सकते हैं, वहां पे केस फाइल कर सकते हैं। अब इसमें जैसे मान लेते हैं कि कोई आपका संपत्ति है, कोई कब्जा करके रखा हुआ है, या परिवार में बंटवारा कोई नहीं करना चाह रहा है, ठीक है, बंटवारा नहीं करना चाह रहा है तो सिविल न्यायालय जाइए। अगर मान लेते हैं कि कोई निर्णय, कोई विकल्प नहीं है, ठीक है, कोई विकल्प नहीं है, विकल्प कहने का मतलब आप सबसे थक गए हैं, आपको सही तरीके से आपका संपत्ति का हिस्सा नहीं दिया गया है, बहुत पहले से बेईमानी करके रखा है, आज दखल में है, पूर्वज हो सकता है किसी कारणवश नहीं बोल पाए, हो सकता है अपने वो बच्चों की देखभाल, परवरिश, पढ़ाई लिखाई के चलते नहीं बोल पाए, उनकी जो नाम की संपत्ति है किसी और के पास आज मौजूद है, तो उस में, उस केस में आप सिविल न्यायालय जाइए, आपको न्याय जरूर न्याय जरूर मिलेगा। अगर आपकी वो पैतृक संपत्ति है, आपका उस पर अधिकार है, तो कोई अधिकार, आपका जितना शेयर बनता है ना, वो आपको पूरा पूरा मिलेगा। अगर आप न्यायालय का एक बार जजमेंट हो जाएगा ना, तो ऐसा नहीं है कि सिविल न्यायालय से केस जीतने के बाद आपका विपक्षी हो सकता है जिला में चले जाए, लेकिन उसको पता रहता है कि अगर हम जिला में जाके खर्च भी करेंगे ना, है ना, तो उसके बाद भी फैसला जो है उसी व्यक्ति के पक्ष में होगा, इसलिए कि उसका संपत्ति है। मान लेते हैं ये पूरी संपत्ति है, इसको चार हिस्से में बंटना है, तो एक हिस्सा तो मिलना तय है। इसको ना अगर कोई बेच भी दिया है ना, तो कोई बेईमानी नहीं कर सकता। देखिए, गलत तरीके से कोई बेच दिया, ठीक है, किसी के हाथों में बेच दिया, एक ही आदमी पूरी संपत्ति को बेच देगा तो क्या, अगर मान लेते हैं इसमें चार हिस्सेदार हैं तो इसका मतलब तीन का हिस्सा चला गया है ना। अगर पूर्वज के नाम से जमीन है और एक ही सब बेच दे तो चार हिस्सेदार, तो ऐसा तो नहीं है। जजमेंट होगा तो वो एक तरह से नियम के तहत होगा। अब उसमें तो गलती किसका है, संपत्ति खरीदने वाले की। आप पूरी तरीके से तहकीकात नहीं की और आज फंस गए, उनके लिए भी प्रावधान है, लेकिन उनका मामला अब अलग है, ठीक है। लेकिन यहां पे अगर आप जाएंगे, अगर आपका पारिवारिक विवाद है, परिवार में विवाद है, या मान लेते हैं आपकी संपत्ति को कोई कब्जा करके ही बैठा हुआ है, इस पे किसी प्रकार का कब्जा है, वो कोई और है, आप उसको नहीं जान रहे हैं, या हो सकता है कि आप उसको जान रहे हैं, आपकी संपत्ति को वो कब्जा करके बैठा हुआ है, तो भी आप सिविल न्यायालय जाएंगे, ठीक है। आपको क्रिमिनल साइड जाने की जरूरत नहीं है, इसलिए उसको सजा नहीं दिलवाना आपको, आपको अपनी संपत्ति को वापस लेना। हाँ, डिपेंड करता है कि न्यायालय, ऐसा नहीं कि सिविल न्यायालय में सजा नहीं दिया जाता, सिविल न्यायालय में भी सजा का प्रावधान है, लेकिन वो डिपेंड करता है कि मामला किस तरह का है। हाँ, लेकिन जब मारपीट का मामला हो, मारपीट करके और अन्य किसी भी जो है लूटपाट का मामला हो, इस तरह का कोई भी आपराधिक मामला होता है ना, वो क्रिमिनल साइड ही जाता है। तो सबसे पहले आप देखते हैं मजिस्ट्रेट होते हैं, मजिस्ट्रेट अनुमंडल में बैठते हैं। कोई भी किसी व्यक्ति को पोस्ट किया तो फिर मजिस्ट्रेट के सामने जो है उसको 24 घंटे के अंदर पेश किया जाता है। मजिस्ट्रेट जो है डिपेंड करता है कि उसको बेल देना है या उसको जेल भेजना है। अगर बेल देना होगा तो वहीं पे बेल दे दिया जाएगा, नहीं तो अगर वैसा अपराध होगा जहां पे उसको जेल भेजना है तो मजिस्ट्रेट के द्वारा जेल भेज दिया जाएगा। अब वो डिपेंड करता है कि इसका सुनवाई यहाँ पे चलेगा, यहाँ पे हो सकता है उसको सजा भी हो जाए। ऐसा नहीं कि अब उसके ऊपर वो नहीं जा सकता, वो जिला में बिल्कुल जा सकता है, है ना, हाई कोर्ट में बिल्कुल जा सकता है। मान लेते हैं उसको सजा हो गया तो ठीक है, अब वो अपने जो एक तरह से सजा को आ, अगर उसको गलत तरीके से सजा मिला हुआ है तो हो सकता है कि वो हाई कोर्ट में जाए, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में जाए, वहां से उस आ, उसका सजा जो है वो सही नहीं पाया जाए और उसको जो वहां से बरी कर दिया जाए।
हाई कोर्ट के ऊपर भी लोग जाते हैं, सुप्रीम कोर्ट में भी जाते हैं। बहुत ऐसे जजमेंट हैं आज जो आपको देखने को मिलेंगे जहां पे जो न्याय एक तरह से जो मिला लोगों को वो सुप्रीम कोर्ट में जाके मिला, वो लड़ते रहे इसलिए कि उनका हक था। बहुत लोगों का ऐसा जजमेंट है जिनका लड़ाई सरकार से था, तो उनको भी जजमेंट में आप देखें, जजमेंट आप जो है स्टोरी हमारे प्लेलिस्ट में जाएंगे तो आपको बहुत सारा जजमेंट देखने को मिलेगा कि बहुत सारा, और उसमें भी बहुत जो इंपॉर्टेंट जजमेंट है वो हम लाने का प्रयास करते हैं, इसलिए उससे ताकि पता चल सके कि किस तरह के विवाद में किस तरह का फैसला दिया गया। तो ये भी समझना बेहद जरूरी है ताकि आपको समझ में आ जाएगा कि पहले जो है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के द्वारा क्या फैसला दिया गया, हाई कोर्ट जब गए लोग तो उसके बाद क्या फैसला दिया गया, सुप्रीम कोर्ट जब लोग गए तो सुप्रीम कोर्ट के वहां पे क्या फैसला दिया गया। तो ये भी समझना बेहद जरूरी है। अब हम कुछ समस्या पे बात करेंगे कि ये समस्या अगर लोगों के साथ है तो लोग क्या करें। ठीक है, अगर आपके साथ ऐसा समस्या है तो आप क्या करेंगे। तो पहला समस्या जो हम यहाँ पे, हो सकता है कि आपका समस्या अलग हो, पहला समस्या ये है कि जमीन जो है यानी जो खतियान बनाना, खतियान बना उसमें गड़बड़ी है, उसमें सुधार की जरूरत है, पहला समस्या। तो सिविल न्यायालय जाइए, यही एक विकल्प है। अब यह ये खतियान में अगर आप सुधार कराना चाहते हैं तो करा सकते हैं, लेकिन उससे पहले वाला खतियान की जरूरत पड़ेगी आपको। पहले वाला खतियान जो है अगर उसमें आपका जमीन दर्ज है, है ना, दर्ज है, तो आप जो है बिल्कुल सुधार करा सकते हैं पुराने वाले के आधार पे, इसलिए कि पुराने में आपकी सब कुछ सही है और नया खतियान जो बना बना है उसमें पूरा गड़बड़ी हो गया, अभी तक आप सुधार नहीं करवा पाए, लेकिन अगर आपको जरूरत लग रहा है तो आप करवा सकते हैं, न्यायालय में उससे संबंधित केस फाइल कर सकते हैं। आपको इसके लिए एक बेहतर वकील की जरूरत है, बात करेंगे उनसे। आपके पास जो पुराना डॉक्यूमेंट है, जो नया खतियान का डॉक्यूमेंट है, वो भी आपको यहाँ पे लगेगा, देखा जाएगा, वेरीफाई किया जाएगा कि आखिर ये जो खतियान में गड़बड़ी हुआ किस आधार पे हुआ, किसी व्यक्ति दूसरे व्यक्ति का अगर नाम आ गया खतियान में तो किस आधार पे, किस आधार पे आ गया, क्या रीजन है उसका। वेरीफाई करने के बाद अगर लगेगा कि ये गलत तरीके से आया है, जिस व्यक्ति का नाम है उसका कोई भी उसके पास किसी भी प्रकार का दस्तावेज नहीं है, जिस आधार पे वो संपत्ति का, का मालिक बन बैठा है, तो वो जो है खतियान का सुधार का आदेश जारी हो जाएगा और आपका वो सुधार हो जाएगा। उसके बाद जो दूसरा होता है कि मान लेते हैं कि आपने किसी प्रकार की अगर संपत्ति को खरीदा है, है ना, जैसे रजिस्ट्री किया है, तो अब आपने खरीद तो कर लिया, ठीक है, लेकिन आपको उसका कब्जा सही से नहीं मिला हुआ है, और ऐसा आपने आपके पास केवाला सब कुछ है लेकिन कब्जा कोई और करके बैठा हुआ है, ठीक है, आपको कब्जा नहीं दिया जा रहा, सब कुछ आज आप लैंड का टैक्स भी पे कर रहे हैं, या ठीक है पूरी तरीके से कब्जा नहीं मिला हुआ है, तो भी आप सिविल न्यायालय में जाके टाइटल सूट फाइल कर सकते हैं, वहां पे अपना संपत्ति यहाँ पे जो है, या आपका जमीन का वैल्यूएशन कम, कम है तो आप यहाँ पे मुंसिफ कोर्ट में आप जो है आपका केस फाइल होगा, फाइल होगा।
सबसे पहले वहां पे आपको जो है आ, केस जो है लड़ना होगा, उसके बाद आपका जो जजमेंट होगा, जजमेंट देखें सामने वाला हो सकता है कि उस जजमेंट को नहीं माने, ऊपर जाना चाहता है और ऊपर उसको लगता है कि नहीं हम ऊपर जाएंगे तो ठीक है जा सकता है। लेकिन अगर आप सही हैं, आपको लगता है कि आप सही हैं, तो आप कभी केस नहीं हारेंगे। आपके पास अगर पुख्ता प्रूफ है तो आप केस नहीं हारेंगे, है ना। तो आपकी संपत्ति को कोई कब्जा करके बैठा हुआ है तो उसमें तो विलंब ही नहीं करना है कि आपको पता है कि हमारे देश में प्रतिकूल कब्जा भी कानून भी है कि लंबे समय से अगर आप उसको छोड़ देते हैं और वो ऐसा प्रूफ तैयार कर कर लेता है कि वो लंबे समय से उस संपत्ति पे कब्जा करके बैठा हुआ है, तो फिर आपको दिक्कत हो सकता है कि वो वो, वो भी आपके ऊपर केस फाइल कर सकता है। प्रतिकूल कब्जा कानून तो यही कहता है। तो इसीलिए आपको विलंब नहीं करना। अगर आपका संपत्ति का विवाद है न्यायालय में जाइए। हाँ, अगर संपत्ति के विवाद में अगर किसी भी प्रकार का मारपीट होता है, है ना, मारपीट होता है, तो आप मजिस्ट्रेट के पास भी उससे संबंधित कंप्लेन कर सकते हैं, ठीक है। मजिस्ट्रेट के पास भी कंप्लेन कर सकते हैं, उस पर केस फाइल कर सकते हैं। अगर मारपीट में लगेगा कि वो सही पाया जाएगा तो उसको सजा भी दिया जाएगा। आशा करते हैं आप इसको अच्छे से समझ गए होंगे। अगर आपका कुछ सवाल होगा तो आप हमें comment करके पूछ सकते हैं। अगर चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन उसको जरूर दबा लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।